ये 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 ये। हे, तुम किस चीज़ के लिए इतना खुश हो? ये खास महीना है जिसमें ज़बरदस्त उत्सव मनना चाहिए, तुम्हें नहीं पता? आ, सही कहा, गणेश चतुर्थी है ना? बट हे, वो त्योहार तो जा चुका है। तो अब क्या मना रहे हैं? ये महीना है बधिरों की जागरूकता के लिए। तुम्हें याद नहीं, यूएन ने घोषणा की थी दिसंबर 2017 में। ये घोषणा की गई थी कि 23 सितंबर सांकेतिक भाषाओं का अंतर्राष्ट्रीय दिवस है। आ, सही कहा, मुझे मालूम है, ये वही महीना है जिसमें वर्ल्ड फेडरेशन ऑफ डेफ विश्व भर में संपन्न बधिर समुदायों और उनकी सांकेतिक भाषाओं के बारे में जागरूकता फैलाता है। वही, सांकेतिक भाषा के इतने सारे लाभ हैं जो लोग बधिर हैं और जो सुन सकते हैं दोनों के लिए। यहाँ बने रहना और सीखने के लिए। इस साल डब्ल्यूएफडी सांकेतिक भाषाओं और बधिर संस्कृति के बारे में जागरूकता फैलाएगा। हे, मेरे पास एक विचार है, क्यों ना इंडिया में बधिर, विकलांग और सुनने वाले लोगों के समुदायों को समावेशी बनाया जाए? उससे तो संपर्क बहुत मुश्किल हो जाएगा, लोग बात कैसे करेंगे? चिंता की बात नहीं है, बोलने वाले लोग आईएसएल सीख सकते हैं। एक नया अभियान शुरू किया है सोशल मीडिया पर Hear a Million और फ्रीडम टू साइन पेजेस ने इस विषय में बात करने के लिए। ये काफी दिलचस्प लग रहा है। आशा है कि लोग आईएसएल सीखना शुरू करेंगे जिससे बधिर संपर्क आसान हो। ये क्या है? ये लोगों के लिए आईएसएल सीखने और समावेशी बनने की प्रेरणा है। ये वेबसाइट आपके लिए ये टी-शर्ट्स खरीदने के लिए। Thank you.